आज हम बात करेंगे पीजीटी बहाली 2022 के बारे में और इससे जुड़ी जो भी विश्लेषण होगा वो आपको हम बताएंगे। आपको जहाँ पर दिक्कत हो रही समझने में वो उसको हम क्लियर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसका जो एग्ज़ाम है, इसका जो नाम है वो है स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2022। इसमें दोस्तों दो प्रकार की बहाली है, एक नियमित भर्ती है, एक बैकलॉग भर्ती है। ठीक है, ये दो प्रकार की इसमें बहाली है। तो चलिए समझ लेते हैं। तिरसठ पेज का ये कंडीशन है, इसमें तिरसठ पेज लगा हुआ है, इतना समझना मुश्किल है, लेकिन कुछ कुछ पॉइंट जो है हम आपको क्लियर कर देते हैं जहाँ पर आपको समस्या होती होगी। परीक्षा शुल्क के बारे में है तो ये सौ रुपये है, एस टी एस सी के लिए पचास रुपये है, ये ज़्यादा मायने नहीं रखता आपके लिए। मायने जब रखता है जहाँ यहाँ पर से यहाँ देखिए, यहाँ से आपको दिक्कतें हो सकती है, है ना। नियमित नियुक्ति यानी कि सीधी भर्ती, यहाँ पर सारे कॉलम को देखते हैं, क्रम संख्या, पदनाम। पदनाम में आप देखें स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक जीव विज्ञान का है। आरक्षण कोटि, ये जो कोटिवार आरक्षण दिया है, ठीक है, ये कोटिवार आरक्षण है, अनारक्षित चौरानवे है, फिर ये बाईस है, है ना, ये कोटिवार आरक्षण दिया है। इस तरह से कुल जो सीटें इसकी है दो सौ अठारह है। इसमें खास बात यह है कि यहाँ पर सारे तो ठीक है, लेकिन ये चीज़ें पचपन सीटें जो है वो अनुसूचित जनजाति के लिए है और इसी में लिखा हुआ एक पद, पद जो है आदिम जनजाति के लिए क्षैतिज, क्षैतिज रूप से आरक्षित है। ये थोड़ा समझने के बाद, यानी पचपन सीट अनुसूचित जनजाति के लिए और एक पद उसमें आदिम जनजाति के लिए क्षैतिज रूप से आरक्षित है। क्षैतिज का मतलब होता है अगर वो एक पद आदिम जनजाति का नहीं मिला तो फिर वो जनजाति में कन्वर्ट हो जाएगा, समझ गया ना। तो ये क्षैतिज आरक्षण होता है। फिर महिलाओं के लिए भी कैटेगरी बना दिया गया, महिलाओं के लिए अलग से कैटेगरी वाइज सीटें दी गई है। ये जो निशक्तता वाला है, इधर जो इतनी सीटें है, ये भी क्षैतिज आरक्षण है, यानी कि ये लोग अपनी सीट को नहीं भर पाएंगे तो क्षैतिज आरक्षण है, फिर इनको भर दिया जाएगा, खाली ये सीट नहीं रहेगी। तो इस तरह से यहाँ पर पूरे सीट दिए हुए हैं, अपने अपने विषय के बारे में देख लेंगे। और उस तरह से देखिए यहाँ पर कुल रिक्तियाँ जो है बैकलॉग बहाली की ओर हम बात करें, सीमित परीक्षा, देखिए यहाँ पर सीमित परीक्षा है, ये टीजीटी शिक्षकों के लिए आरक्षित है। टीजीटी मतलब हाई स्कूल के जो सरकारी शिक्षक हैं उनके लिए आरक्षित है और इस इनके सीट पर हम लोग नहीं भर सकते हैं। तो इस तरह से सारे विवरण इसमें दिए गए हैं, है ना, बैकलॉग और रेगुलर दोनों की बहाली है। तो कोटिवार है, बाकी इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं फ्रेंड्स, है ना। तो आप ये सब देखिएगा कौन भर सकता है नहीं भर सकता है, ये है पेमेंट है, तो सारे कंडीशन आप पढ़ लीजिए। और W W W dot J S S C dot N I C dot in पर इसे आप सबमिट कर सकते हैं। उम्र की बात करते हैं तो एक एक दो हज़ार इक्कीस से उम्र की गणना की जाएगी। सॉरी, एक एक दो हज़ार बाईस यानी एक जनवरी दो हज़ार बाईस से उम्र की गणना होगी। इक्कीस वर्ष न्यूनतम रखी गई है। और फिर कैटेगरी वाइज यहाँ पर देख लीजिए कि सब कैटेगरी वाइज अलग-अलग उम्र रखी गई है। ये परीक्षा जो होगी वो सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड आधारित परीक्षा होगी इसमें, है ना, ऑनलाइन एग्जाम की होंगे। इसमें देखिए आरक्षण का दावा करने वाले जो लोगों के लिए कुछ कंडीशन है, ग्यारह, ग्यारह नंबर में ये दिया हुआ है। आरक्षण का जो दावा करेंगे उनके लिए क्या कंडीशन है ये आपको देखना पड़ेगा कि कब कब का जाति आवासीय इसमें लगने वाला है। देखिए उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के पूर्व अंचलाधिकारी स्तर से निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य नहीं होंगे। दो हज़ार उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के पहले अंचलाधिकारी स्तर के निर्गत आवासीय जो है मान्य नहीं होंगे, सीधा सीधे लिख दिया है। दो छः दो हज़ार सोलह के पूर्व किसी भी स्तर के से निर्गत स्थानीय निवासी पत्र मान्य नहीं होंगे, यानी कि यहाँ पर देखिए कहा गया है कि दो छः दो हज़ार सोलह के बाद का जो जिला से जो बना होता है, एस डी ओ से लेवल का जो आवासीय होता है वो मान्य होगा, समझ गया ना, इसका यही कहने का मतलब है। परिशिष्ट में अंकित प्रपत्र में भिन्न पत्र के निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य नहीं होंगे। चलिए ठीक है, यानी आप समझ लो कि 2016 के बाद का आवासीय मान्य होगा जो एसडीओ लेवल पर से बना होगा। जाति, जाति से रिलेटेड क्या कंडीशन है, देखिए पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के पूर्व अंचलाधिकारी स्तर से निर्गत अथवा परिशिष्ट में अंकित प्रपत्र से भिन्न पत्र पर अंचलाधिकारी स्तर से निर्गत जाति प्रमाण पत्र आय संपत्ति प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा। पच्चीस दो उन्नीस से पहले जाति का मान्य नहीं होगा, यानी उन्नीस के बाद आप जाति बनाए हैं तो वो मान्य होंगे, है ना। तो इस तरह से आप पूरा विवरण पढ़ के ही फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा, समझ बुझ लीजिए और अच्छे से अपने विषय को देख लीजिए, कैटेगरी को देख लीजिए, है ना। और मान लेते हैं किसी कैटेगरी में फ्रेंड्स अगर सीट नहीं है तो जनरल से भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप सीधा सीधी जनरल से भरिए। एग्ज़ाम जो सीबीटी बेस्ड होगा, है ना, कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा ली जाएगी, ऑनलाइन एग्ज़ाम है, ये परीक्षा है, इसमें दो परीक्षाएँ होंगे, एक पीटी के लिए होगा, एक मेंस के लिए होगा, है ना। तो ये सारी बातें आपको भी पता होगा। तो ये थोड़ी सी जानकारी थी जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा था, है ना। तो देख लेंगे, पचास परसेंट आपको दूसरे पेपर में लाना है और एस सी एस टी के लिए पैंतालीस परसेंट, सारे कंडीशन आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर भी कोई दिक्कत है तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर कॉल भी आप कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में हम अपना नंबर दे देंगे। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, मिलते, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।